Class 10 Hindi पाठ 12 lakhnavi andaaz. इसके जो भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस हैं 2022 बोर्ड एग्जाम्स के लिए, उनका हम आज डिस्कशन करेंगे। प्रथम प्रश्न है कि यशपाल जी का जन्म है वो कब हुआ था? सन 1903 में, सन 1904 में, सन 1905 में या इनमें से कोई नहीं? तो इसका आंसर क्या होगा? सन 1903 में। यशपाल जी का जन्म कब हुआ था? सन 1903 में हुआ था। नेक्स्ट है, झूठा सच उपन्यास के लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, मन्नू भंडारी, राही मासूम रजा या यशपाल जी। तो इसका आंसर क्या होगा? डी, यशपाल जी। झूठा सच उपन्यास के लेखक कौन है? यशपाल जी। नेक्स्ट है कि lakhnavi andaaz पाठ किस विधा में लिखा गया है? व्यंग्य लेख, कहानी, निबंध, रिपोर्ताज। तो इसका आंसर क्या होगा? व्यंग्य लेख। lakhnavi andaaz पाठ व्यंग्य लेख विधा में लिखा गया है। नेक्स्ट है कि नवाब साहब ने खाने के लिए क्या खरीदा? समोसा, खीरा ककड़ी, चने या केले? इसका आंसर होगा खीरा ककड़ी। नवाब साहब ने खाने के लिए खीरा ककड़ी को खरीदा था। नेक्स्ट है कि यशपाल जी का जन्म कहाँ हुआ था? फिरोजपुर छावनी में, नसीराबाद छावनी में या नीमच छावनी में या एरिनपुरा छावनी में? तो इसका आंसर होगा फिरोजपुर छावनी में। यशपाल जी का जन्म फिरोजपुर छावनी में हुआ था। नेक्स्ट है कि lakhnavi andaaz पाठ के लेखक कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, मन्नू भंडारी, जयशंकर प्रसाद, यशपाल जी। तो इसका आंसर होगा यशपाल जी। lakhnavi andaaz पाठ के लेखक कौन है? यशपाल जी। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा कथन है वो गलत है? दादा कामरेड के रचयिता यशपाल जी है। lakhnavi andaaz पाठ के लेखक यशपाल जी हैं। यशपाल जी ने पतनशील सामंती वर्ग पर कटाक्ष किया है या इनमें से कोई गलत नहीं है? तो इसका आंसर क्या होगा? डी, इनमें से कोई गलत नहीं है, ये सभी कथन सत्य हैं। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यशपाल जी की मृत्यु सन खालिस्तान में हुई, तो इनकी मृत्यु कब हुई थी? 1976 में। नेक्स्ट है कि यशपाल जी का खालिस्तान नामक उपन्यास भारत विभाजन की त्रासदी से संबंधित है। तो कौन सा उपन्यास है? झूठा सच उपन्यास। झूठा सच जो उपन्यास है वो भारत विभाजन की त्रासदी से संबंधित है। नेक्स्ट है कि दादा कामरेड उपन्यास के लेखक खालिस्तान है, तो इसके लेखक कौन है? यशपाल जी। नेक्स्ट है कि लेखक ने खालिस्तान क्लास का टिकट लिया, इसका आंसर होगा सेकंड। लेखक ने सेकंड क्लास का टिकट लिया था। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर एक वाक्य में दीजिए। तो इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको एक वाक्य में देना है।
lakhnavi andaaz पाठ के लेखक कौन है? इस lakhnavi andaaz पाठ के लेखक यशपाल जी हैं। नेक्स्ट है, lakhnavi andaaz पाठ की साहित्यिक विधा क्या है? तो lakhnavi andaaz की विधा क्या है? व्यंग्य। इस पाठ की साहित्यिक विधा है वो व्यंग्य है। नेक्स्ट है, झूठा सच उपन्यास किस घटना पर आधारित है? तो झूठा सच उपन्यास भारत विभाजन की त्रासदी पर आधारित है। नेक्स्ट है कि lakhnavi andaaz पाठ का मूल उद्देश्य क्या है? तो इस पाठ का मूल उद्देश्य है बनावटी जीवन शैली पर कटाक्ष करना है। नेक्स्ट है, यशपाल जी का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो यशपाल जी का जन्म है वो सन 1903 में फिरोजपुर छावनी पंजाब में हुआ था। नेक्स्ट है, लेखक ने सेकंड क्लास का टिकट ही क्यों लिया था? तो इसका आंसर है कि लेखक ने नई कहानी के बारे में सोचने के लिए तथा खिड़की से प्राकृतिक दृश्य देखने के लिए सेकंड क्लास का टिकट लिया था। नेक्स्ट है कि लक्-, यशपाल जी का जेल में किससे परिचय हुआ? तो इसका आंसर है कि जेल में उनका परिचय भगत सिंह और सुखदेव से हुआ था। नेक्स्ट है कि लेखक यशपाल जी की किस धारा से जुड़ाव के कारण जेल गए? तो इसका आंसर है कि वे स्वाधीनता संग्राम की क्रांतिकारी धारा से जुड़ाव के कारण जेल गए थे। नेक्स्ट है कि यशपाल जी द्वारा लिखित किन्हीं दो कहानी संग्रहों के नाम लिखिए। तो इसका आंसर होगा ज्ञानदान तथा पिंजरे की उड़ान, ये यशपाल जी द्वारा किन्हीं दो कहानी संग्रहों के नाम है।